चलिए good morning, good morning to all of you, good morning, good morning सभी लोग को मेरी तरफ से good morning. I welcome you all. फिर से इस लाइव सेशन में आपका स्वागत है सभी बच्चों का जो भी जुड़े हुए हैं। चलिए देखते हैं कौन-कौन जुड़ा है। कमेंट्स करके बताइए आवाज़, वीडियो सब क्लियर है तो फिर उसके बाद आगे बढ़ा जाए हम लोग। जितने बच्चे जुड़े हुए हैं please let me know quickly. चलिए फास्ट, लेट आते हैं, क्लास शुरू हो चुकी है, सभी बच्चों को जोड़िए जितने भी आपके जानने में हैं, जो भी इंटरेस्टेड है, क्लास करते हैं रेगुलरली, उन सभी लोग को बोलिए जुड़े, क्लास शुरू हो चुकी है। और जैसा कि आप पहले से जानते हो कि हम सभी, हम लोग जो है कौन सा बैच चला रहे हैं, बैंकिंग को टारगेट करके बैच चला रहे हैं। और बैंकिंग का जो बैच चल रहा है ये कंप्लीट कोर्स है, प्रॉपर एक कंप्लीट कोर्स टारगेट करके पढ़ाया जा रहा है, जो कि एग्जाम्स होंगे आपके अगस्त में, उनसे उनको टारगेट करके। मैथ्स, रीजनिंग और इंग्लिश, ये तीन सब्जेक्ट्स आपके रेगुलर बेसिस पे चल रहे हैं। इंग्लिश में वर्ब का आज सातवां लेक्चर है। ऐसे टॉपिक्स मैं उठाऊंगा इंग्लिश में, खास तौर पे जो बैंकिंग में आपसे पूछे जाएंगे और बैंकिंग में आपको प्रॉब्लम देते हैं, ट्रबल देते हैं, आज उन्हीं के बारे में हम लोग बात करेंगे। चलिए देखें और कौन-कौन जुड़ा हुआ है। कमेंट्स नहीं आए हैं बेटा, कमेंट्स करिए, बताइए मुझे क्या चल रहा है। अभी तक कोई कमेंट नहीं आया है। चलिए very good morning S S, good morning, good morning. चलिए पहला बच्चा आया है, गुड मॉर्निंग। क्या हो गया भाई, क्या हुआ, नहीं पढ़ना है, इंटरेस्टेड नहीं हो? जल्दी करिए, जल्दी जल्दी, बाकी सारे लोग भी जुड़िए। क्लास तीन मिनट लेट शुरू हुई है, लेकिन आप कुछ ज़्यादा ही लेट हो रहे हो। जल्दी जुड़ोगे तभी मज़ा आएगा, तभी क्लास करने मज़ा आएगा। फ्रेजल वर्ब्स पिछले क्लास में शुरू किया था मैंने, जो बच्चे नहीं जानते हैं वो लोग जाएं और देखें कि फ्रेजल वर्ब्स क्या होते हैं, पुरानी class. Very good morning Vaibhav. बेटा फ्रेजल वर्ब्स क्या होते हैं, इसके पहले वाली क्लास में हमने शुरू किया है। फ्रेजल वर्ब्स कॉम्बिनेशन होते हैं वर्ब प्लस प्रीपोजिशन। जिनको साउंड सॉरी वॉइस या फिर, अ, वीडियो की प्रॉब्लम हो रही है वो लोग कमेंट करें, या फिर सब सही है तो भी बताइए मुझे, तब मैं आगे बढ़ूंगा। क्विकली क्विकली बताइए, जो भी लोग जुड़े हैं कृपया कमेंट करें, आप ही के लिए यहाँ पर क्लास चल रही है। जब भी जल्दी जल्दी से जो लोग जुड़े हुए हैं कमेंट्स करिए फटाफट।
जो भी लोग जुड़े हुए हैं जल्दी से कमेंट्स करिए और बताइए। चलिए अब अपना टाइम वेस्ट करके कोई फ़ायदा नहीं है, जो भी जुड़ेंगे धीरे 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 जुड़ते रहेंगे लोग। मैं अपना काम आगे बढ़ाता हूँ। देखिए क्या शुरू किया था अभी बता देता हूँ। टॉपिक चल रहा है आपका, टॉपिक चल रहा है आपका फ्रेजल वर्ब्स। वर्ब्स में डिफरेंट टाइप्स के वर्ब्स के बारे में चर्चा की है, बेसिक वर्ब्स वगैरह वगैरह। आज हम लोग बात करेंगे फ्रेजल वर्ब्स की, जिसके बारे में चर्चा पिछले क्लास में ऑलरेडी कर चुका हूं। फ्रेजल वर्ब्स नॉर्मल वर्ब से सिर्फ एक पॉइंट पे अलग होते हैं कि वो थोड़ी सी डिफरेंट मीनिंग रखते हैं नॉर्मल वर्ब से। पिछले क्लास में मैंने एग्जांपल दिया था बहुत सारे, जैसे कम, कम ऑन, कम के साथ ऑन जुड़ गया तो वो कुछ और मीनिंग देता है, कम है तो कुछ और मीनिंग देगा। आपने देखा होगा give, give away, give out, ये सब वर्ड्स अलग अलग मीनिंग देते हैं, ठीक है। तो बेटा फ्रेजल वर्ब्स ऐसे वर्ब्स होते हैं जिनकी मीनिंग नॉर्मल वर्ब से अलग होती है, उनको इसलिए फ्रेजल वर्ब्स कहा जाता है। फ्रेजल मतलब फ्रेजेस, जो एक फ्रेज के रूप में काम किया जाए, ठीक। उससे ज्यादा डिफरेंस क्या है? ग्रामेटिकल डिफरेंस है। फ्रेजल वर्ब्स कॉम्बिनेशन होता है वर्ब प्लस प्रीपोजिशन की, ठीक। अब वर्ब प्लस प्रीपोजिशन का अगर कॉम्बिनेशन होगा तो हर बार क्या सेम प्रीपोजिशन होगा? नहीं, वर्ब सेम रहता है, प्रीपोजिशन बदलता रहता है। जैसे कम के साथ ऑन, कम के साथ आउट, कम के साथ इनटू, ये जितने भी प्रीपोजिशन है सब चेंज होते रहेंगे, लेकिन कम रिमेन्स द सेम। तो बेटा ये होता है फ्रेजल वर्ब, ठीक। ये मैंने पिछले क्लास में बताया था। अब जो भी बच्चे पिछले क्लास में नहीं थे उनके लिए ये बेसिक चीजें बता दी गई। अब इनको पढ़ने का क्या तरीका हो सकता है? बेटा वर्ब्स ऐसा टॉपिक है जिसका कोई भी आदि और अंत नहीं है, कहीं भी शुरू होगा और कहीं भी खत्म होगा। मेरे पास जो फ्रेजल वर्ब्स की लिस्ट है उसमें साढ़े तीन हजार फ्रेजल वर्ब्स हैं, लेकिन सारे आपके काम के नहीं हैं। तो हम लोग जो एग्जामिनेशन को टारगेट करके पढ़ रहे हैं उसमें हमारा मेन ऑब्जेक्टिव ये होना चाहिए कि हम लोग ऐसे फ्रेजल वर्ब्स को पढ़ें जो रेगुलर बेसिस पे आते हैं और उनके ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस अगर आएंगे तो आपको एग्जाम में फायदा हो। अब ऐसे पढ़ने को तो बहुत सारे फ्रेजल वर्ब्स बन जाएंगे, तो सारे हम लोग नहीं पढ़ेंगे। मेरी जिम्मे-, मेरी जिम्मेदारी है कि मैं आपको ऐसे फ्रेजल वर्ब्स को से रूबरू कराऊं जो रेगुलरली पूछे जाते हैं, ठीक। तो वो मेरे ऊपर छोड़ दीजिए। तो मैं क्या करूंगा, हर क्लास में कुछ फ्रेजल वर्ब्स उठाऊंगा, उनके ऊपर क्वेश्चंस भी कराऊंगा। फ्रेजल वर्ब्स के टॉपिक में ये चलेगा, हम लोग कुछ क्वेश्चंस उठाएंगे, उनके ऊपर क्वेश्चंस मतलब करेंगे और उनके बाद उसमें जानेंगे कि क्या-क्या उससे रिलेटेड फ्रेजल वर्ब बन सकते हैं। ठीक, तो पिछले क्लास में हमने ऐसा ही किया था, अगर आपको याद हो, कैरी के साथ हमने ये खेल किया था, कैरी के साथ फॉरवर्ड किया था, कैरी के साथ आउट किया था, कैरी के साथ और भी बहुत सारे फ्रेजल, बहुत सारे, अ, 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 प्रीपोजिशंस चेंज करके हमने फ्रेजल वर्ब्स बनाए थे। आज हम लोग वही वर्ब चेंज करेंगे, अब कैरी की जगह कुछ और आ जाएगा। तो ऐसे करते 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 हम लोग मैक्सिमम नंबर ऑफ जो चीज हो पाएंगी, जितने भी वर्ब्स हो पाएंगे, उतना हम लोग मैक्सिमम मेंटेन करके चलेंगे। ठीक है, तो यहां तक सबको क्लियर है तो कमेंट करके बताइए मुझे, जल्दी से कमेंट करिए। यहां तक जो भी बताया पिछले क्लास की जो चीजें वो सब क्लियर है तो फिर हम लोग आगे बढ़ें, क्योंकि अब क्वेश्चंस का समय आ गया है। फ्रेजल वर्ब्स क्या होता है बता दिया, फ्रेजल वर्ब्स वर्क कैसे करते हैं बता दिया। आज हम लोग फ्रेजल वर्ब्स की दूसरी कड़ी करने जा रहे हैं और फ्रेजल वर्ब्स में जो क्वेश्चंस आते हैं, जिस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, उनके बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे। मैं पहले ही बता चुका हूं बेटा कि ये डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं फ्रेजल वर्ब्स में। डायरेक्टली मतलब वो आपको सीधे बोलेगा कि बताओ इनमें से कौन सा वर्ब, फ्रेजल वर्ब इसमें फिट हो सकता है। पांच पांच क्वेश्चंस तक आ जाते हैं एक ही बार में, पांच फिल इन द ब्लैंक्स, पांचों फ्रेजल वर्ब्स पे, चार चार ऑप्शन, चार चार ऑप्शन। अगर आपको, आपको नहीं पता होगा तो फिर आप फंस जाओगे। ठीक, तो चलिए देखते हैं। हाँ ठीक है, चलिए तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ रहा है बेटा, इसको देखिए। फिर उसके बाद आज हम लोग फिर से एक फ्रेजल वर्ब्स उठाएंगे और देखेंगे कि क्या मिस्टेक्स आप कर सकते हो और सभी को एनालिसिस करेंगे और पता लगाया जाएगा। चलिए देखिए, देखिए क्वेश्चन आपके सामने है, ऑप्शंस भी आपको दिए हुए, इनको हम लोग कहते हैं डबल फिलर्स। डबल फिलर्स मतलब दो दो ब्लैंक जो आपको भरने हैं, इनको हम लोग डबल फिलर्स कहते हैं। ठीक, अब इसमें आपको दो दो फ्रेजल वर्ब्स दिए, अब आप सोचिए, समझिए और बताइए कि इसमें क्या आपके हिसाब से सही ऑप्शन फिट हो सकता है, कौन सा ऑप्शन फिट हो सकता है। कॉम्बिनेशन में जानबूझ करके दिया है क्योंकि थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होगा तभी आपको भी मजा आएगा करने में। अब देखो दोनों आपस में मैच कराओ, देखो क्या मीनिंग निकल करके आ रही है। देखिए पहले किसका आंसर आता है, देखिए कौन इतना तेज है जिसका पहला आंसर आ सकता है। अभी तक कोई आंसर नहीं आया, देखें कौन कर सकता है आंसर, जल्दी से आंसर करो भैया, मैंने स्क्रीन छोड़ दी है, देख लो क्वेश्चन, समझो क्या कह रहा है। ऑपोजिशन पार्टी मिनिस्टर का रेजिग्नेशन आफ्टर द स्कैंडल, फला डिमका। स्कैंडल क्या होता है पता ही आपको, हिंदी में कहे तो कांड, इंग्लिश में कहे तो स्कैंडल।
चलिए पहला आंसर आ गया बेटा, वैभव कह रहा है फोर्थ होगा। फ्रेजल वर्ब्स को पढ़ने का सबसे आसान तरीका यही है कि आप हर एक फ्रेजल वर्ब्स को समझें जो इंपॉर्टेंट वंस है। तो आज हम लोग एक लिस्ट भी बनाएंगे और देखेंगे कि उसमें कौन-कौन से क्या-क्या मीनिंग देते हैं, ठीक है। चलिए पहला आंसर आया, दूसरा भी आंसर आया है, सिद्धि का कहना है थ्री होगा। चलिए जो भी बच्चे हैं सब लोग आंसर करें, मैं यहां पर एक लिस्ट बनाने जा रहा हूं। देखिए सब लोग क्वेश्चन सबने आई होप देख लिया है। तो ऐसा करता हूं ना कि मैं एक और पेज इसमें ऐड करता हूं और हम लोग वहां पे एक लिस्ट बनाएंगे फ्रेजल वर्ब्स की, ठीक है। किससे बनाएंगे देखते हैं। पहली जो लिस्ट बनाने जा रहा हूं ब्रेक से, ठीक। सब लोग नोट्स बनाएंगे, लिखेंगे, ठीक। उसके बाद कॉल, कॉल से, ठीक। अब देखो जितने इंपॉर्टेंट फ्रेजल वर्ब्स ब्रेक और कॉल से निकलते हैं सबके बारे में बात करता हूं मैं। ब्रेकआउट, ठीक, ब्रेक डाउन, ठीक, ब्रेक अप, ठीक, इनटू और इन, ठीक है। लिखना है, नोट्स बनाना है, ये आपको नोट्स दे रहा हूं प्रॉपर, ये सब इंपॉर्टेंट फ्रेजल वर्ब्स हैं, कॉपी खोलिए और लिख डालिए, जिनको नहीं पता है उनके लिए है, क्योंकि अगले जो सवाल आएंगे उनमें हो सकता है इनमें से कोई फ्रेजल वर्ब्स आए तो आपको पता रहेगा, तो आप आंसर आराम से कर पाओगे। तो सभी बच्चे अपने नोट्स बनाए प्रॉपर। चलिए जितने भी हैं अपने नोट्स बनाइए फटाफट। गुड मॉर्निंग डेविड जोंगे, George, sorry I am sorry, David George का नाम रखे भाई, एकदम इंग्लिश फैकल्टी टाइप का नाम लग रहा है, डेविड जॉर्ज। वेलकम है डेविड जॉर्ज। क्वेश्चन आएगा आप देखिएगा, बताइएगा। अभी पहले हम लोग फ्रेजल वर्ब्स के लिस्ट बना ले। क्या कॉल से क्या होगा देखो बेटा, कॉल के बाद ऑन होता है, कॉल के बाद ऑफ होता है, ठीक, कॉल के साथ फॉर होता है, ठीक। सब बताऊंगा, बस शांति से बने रहिए। कॉल इन होता है, ठीक, और कॉल फॉल आउट होता है। इतना लिख लो बस, बहुत है, बहुत है इतना। देखते जाओ बेटा। अब चूंकि सब लोग अपने अपने कॉपीज में इसको लिखेंगे, अब आज हम, अब हम अभी मैं सबकी मीनिंग बताने जा रहा हूं, ठीक। ब्रेकआउट का मतलब होता है sudden, S U D D E N, sudden outburst. लिखो सब लोग, सडन आउटबर्स्ट। सडन आउटबर्स्ट क्या होता है? अचानक से कोई चीज फट जाए, उसको इंग्लिश में सडन आउटबर्स्ट कहते हैं। तो call out, sorry, break out का मतलब सडन आउटबर्स्ट। अब एक एग्जांपल ले लेते हैं। आ, कोई भी चीज अभी नॉर्मल चल रही है, मतलब उसमें कोई भी हलचल नहीं है, लेकिन अचानक से अगर फट जाए, अचानक से उसमें उत्थान हो, तो उसको इंग्लिश में ब्रेकआउट कहते हैं, ठीक। अब जैसे, आमतौर पे इनका इस्तेमाल, जैसे दंगे वगैरह भड़क जाते हैं, बोलते हैं ना दंगे भड़क गए, तो भड़क गए क्या मतलब सब कुछ नॉर्मल चल रहा था और अचानक से दंगे हो गए, तो वो क्या होता है, ब्रेकआउट हो जाता है, ठीक। कोरोना आया था, वो भी ब्रेकआउट हुआ था, क्योंकि वो क्या था, सब नॉर्मल था, लेकिन अचानक से फट पड़ा, तो उसको इंग्लिश में ब्रेकआउट करना कहते हैं, ठीक। तो इंग्लिश में लिख सकते, हिंदी में, आ, हिंदी में लिख सकते हैं अचानक से फट जाना या अचानक से कोई चीज़ का बाहर आ जाना, और इंग्लिश में कहेंगे सडन आउटबर्स्ट। लिख लीजिए, तो मैं मिटाऊंगा, जगह नहीं है ना, तो मुझे जगह चाहिए लिखने के लिए, मिटाने के लिए, अ, लिखने के लिए। तो आप बताइए जल्दी से, यहाँ तक सबको क्लियर है? लिख लिया ब्रेकआउट, ठीक। अब देखो break down, S T O P S U D D E N L Y, stop suddenly. अंतर समझिए क्या होता है। ब्रेकडाउन का मतलब होता है कोई भी चीज चलते चलते अचानक से रुक जाए, उसको इंग्लिश में ब्रेक डाउन कहते हैं, और हिंदी में टूट जाना कहते हैं, ठीक। हिंदी में कहते हैं यार गाड़ी खराब हो गई, तो गाड़ी खराब हो गई मतलब कि गाड़ी चलते चलते रुक गई, मतलब अभी तक चल रही थी लेकिन अब नहीं चल पा रही है, तो उसको इंग्लिश में क्या कहेंगे, ब्रेक डाउन करना कहेंगे, ठीक। देख लीजिए ब्रेक डाउन, यहां तक सबको क्लियर है। ब्रेकअप, देखो ब्रेकअप का मतलब होता है एंड अ रिलेशन, ठीक। लिख लो भैया कॉपी इसमें फटाफट। यस, टॉपिक का नाम है बेटा phrasal verbs, phrasal verbs, phrasal verbs. Breakup, end a relationship. Breakup का मतलब एंड अ रिलेशनशिप, ब्रेकअप का मतलब होता है एंड अ रिलेशनशिप। और break into to enter फोर्सिबली लिख लीजिए। अच्छा टू एंटर फोर्सिबली का मतलब एंटर मतलब प्रवेश करना और फोर्सिबली मतलब जबरदस्ती। कहीं पर भी जबरदस्ती आप अगर प्रवेश करना चाहते हो तो वो ब्रेक इन या ब्रेक इन टू कहलाता है। अब जैसे आमतौर पे बोलते हैं कि यार दो चोर घर में घर में ताला तोड़ के घुस गए, तो भाई घर में ताला लगा क्यों था? ताकि कोई अंदर ना प्रवेश कर पाए। और ज़बरदस्ती घुस गया मतलब ताला तोड़ करके ज़बरदस्ती घुस गया, तो उसको इंग्लिश में ब्रेक इन या ब्रेक इन टू कहते हैं। दो लोग आपस में बात कर रहे थे कि भैया मोदी जीती हैं कि राहुल गांधी। अब दोनों लोग के बात में कोई तीसरा व्यक्ति आ गया ना ही इंडिया का अलायंस की सरकार न बनी, इनकर सरकार बनी, ठीक। तो ये जो बीच में किसी ने ज़बरदस्ती हस्तक्षेप कर दिया, दैट इज ब्रेक इन, ठीक है। तो बेटा ब्रेक इन का सिंपल मतलब सिर्फ घर तोड़, घर में ताला तोड़ के घुसना नहीं होता है, उसका ये भी सेंस होता है कि आप किसी जगह पे ज़बरदस्ती प्रवेश करने का प्रयास कर रहे हो, चाहे वो घर हो, चाहे दो लोग की बातें हो, चाहे कैसी भी सिचुएशन हो, उसमें अगर ब्रेक इन का सेंस होगा तो यही होगा, ठीक है। चलिए आई होप यहाँ तक सबको क्लियर है, यहाँ तक सबको क्लियर है। बताइए बेटा, मैंने चारों ब्रेक का मीनिंग बता दिया। देखिए यही इंपॉर्टेंट है, इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट कुछ नहीं आएगा। मतलब ब्रेक से अगर फ्रेजल वर्ब आएगा बेटा तो यही आएगा, break out, break down, break up, break into और ब्रेक इन, ठीक। इन और इनटू दोनों सेम है, बस डिफरेंस दोनों का ग्रामेटिकल है, अभी वो बत, वो भी बता देता हूं, ठीक है। यहां तक सबको क्लियर है? जल्दी बताइए, क्लियर होगा तभी आगे बढ़ेंगे। अच्छा नोट्स प्लीज प्रिपेयर करिए, क्योंकि नोट्स इंपॉर्टेंट है। अगर आप नोट्स नहीं प्रिपेयर करोगे बेटा फिर फंसते रहोगे, लिख के ले लो आप फंसते रहोगे। कोई भी टीचर कितना भी बता देगा, आप ओरली कितना भी रखोगे ना फंस जाओगे किसी दिन। याद रखते रहिए कौन कौन से फ्रेजल वर्ब्स आप पढ़ रहे हो। तो break in, break out, break into. अच्छा इसको कैसे याद रख सकते हो? आउट मतलब बाहर, याद रखो। आउट मतलब क्या? बाहर। तो कोई चीज अंदर है अभी, अचानक से बाहर आ जाए, ब्रेक आउट, ठीक। इन मतलब किसी चीज के अंदर, अंदर से बाहर आ गया तो ब्रेक आउट हो गया। किसी चीज के अंदर प्रवेश कर गया, इन, ब्रेक इन, तोड़ के अंदर घुस जाना, मतलब कि कोई अलाउ नहीं कर रहा है तुम्हें, तुम उसके अंदर जबरदस्ती जा रहे हो, उस, उस, उसको ब्रेक इन करना कहते हैं, ठीक। ब्रेक अप जानते ही हो, एंड ऑफ अ रिलेशनशिप कहलाता है ब्रेकअप। हर रिलेशनशिप का कोई भी, कोई भी रिलेशनशिप हो उसका एंडिंग जो होती है उसको ब्रेकअप कहते हैं, ठीक। और ब्रेक डाउन बता दिया, खराब हो जाना, ठीक। क्लियर सबको? चलिए तो बेटा ये इतना एरिया अभी छोड़ देते हैं, अब चलते हैं इधर में कॉल के बाद, ठीक। देखो बेटा कॉल ऑन का मतलब क्या होता है? कॉल ऑन का मतलब होता है किसी चीज को स्टार्ट करना।
लिख लीजिए। कॉल ऑन का मतलब होता है to start something. Call on का मतलब टू स्टार्ट समथिंग। कोई भी चीज को हिंदी में शुरू करना इंग्लिश में कॉल ऑन करना कहते हैं, ठीक। जैसे आमतौर पे बोलते हैं ना कि यार, आ, प्रधानमंत्री ने मीटिंग बुलाई है, तो कॉल्ड ऑन मतलब शुरू करना चाहते हो, कॉल ऑन द मीटिंग, ठीक है। कॉल ऑफ स्थगित करना, हिंदी में कहते हैं स्थगित करना और इंग्लिश में कहते हैं टू पॉज समथिंग, थोड़ी देर के लिए किसी चीज़ को रोक देना, दैट इज कॉल ऑफ, ठीक। और वो कॉल ऑफ कुछ भी हो सकता है, जैसे मान लो अभी कोरोना आया था तो ऐसे बहुत सारे फंक्शंस थे जो, जैसे मान लो कोरोना आ गया, बहुत सारी भीड़ हो गई, तो भैया कई लोगों ने अपनी शादियां कॉल ऑफ कर दी। क्या कर दी अपनी शादियां? कॉल ऑफ कर दी। कॉल ऑफ मतलब उसको स्थगित कर दिया, थोड़ी देर के लिए रोक दिया। तो कॉल ऑन ठीक उसका उल्टा होता है किसका? कॉल ऑफ का, ठीक है। तो कॉल ऑन मतलब बुलाना या फिर किसी चीज को शुरू करना, और कॉल ऑफ ठीक उसका उल्टा, उसी चीज को स्थगित कर देना, थोड़ी देर के लिए टाल देना, that is to call off, ठीक। कॉल फॉर इंग्लिश में होता है डिमांड करना, ठीक। डिमांड मतलब जैसे मैं कहूँ कि यार आ, आ, सबने थ्री इडियट्स मूवी देखी होगी, उसमें वो जो आ, एक सीन है जिसमें वो बोलता है कि आ, सर आपने मुझे बुलाया, जब वो लाइब्रेरियन को भेज देता है वीरू सहस्त्रबुद्धे के पास, तो बोलता है कि सर आपने मुझे बुलाया, तो वो बोलता है did you call for me. तो did you call for me English में अगर आप देखोगे तो उसका सबटाइटल ये आएगा did you call for me, तो क्या आपने मुझे बुलाया। तो बुलाना मतलब क्या? डिमांड करना, मतलब किसी व्यक्ति को आने के लिए किसी भी चीज़ की डिमांड करना, ठीक, उसको इंग्लिश में कॉल फॉर कहते हैं, ठीक। सामने वाले से कोई भी चीज़ अगर आप मांगते हो तो उसको इंग्लिश में कॉल फॉर कहते हैं, डिमांड करना, सिंपल, ठीक। कॉल इन, ठीक, यहां तक सबको, सब लोग लिख रहे हो ना भैया, जितने भी लोग हैं भैया सब लोग लिखिए बेटा। कैरी ऑन का मतलब होता है कोई भी चीज जो पहले से चल रही हो उसको और आगे बढ़ाना, उसको इंग्लिश में कैरी ऑन कहते हैं, ठीक है। अच्छा, कॉल इन लिख रहे हो ना भैया सब लोग, प्लीज मैं एक्सप्लेन तो कर रहा हूं, मेरे पास जगह नहीं इसलिए मैं लिखवा नहीं रहा हूं, इसलिए मैं बोल रहा हूं। कॉल ऑन शुरू करना, to start something. Call off to pause something, Hindi में स्थगित करना। कॉल फॉर डिमांड करना, किसी चीज के लिए डिमांड रखना, उसको इंग्लिश में कॉल फॉर, ठीक। कॉल इन लिखिए सब लोग, कॉल इन का मतलब, कॉल इन का मतलब किसी से सहायता के, के किसी किस किसी को सहायता देने के लिए बुलाना, ठीक। लिखिए to seek someone's help. Call in का मतलब होता है, कॉल इन का मतलब होता है टू सीक समवन्स हेल्प।
ठीक है। कॉल इन का मतलब टू सीक समवन्स हेल्प, किसी को सहायता के लिए अपने पास बुलाना, दैट इज कॉल इन, ठीक है। और लास्ट में चलते हैं कॉल आउट। भैया सिंपल, चिल्लाना या पुकारना, पुकार के चिल्ला करके किसी को बुलाना, that is to call out. आपने कई बार सुना होगा कि टीचर्स असेंबली में बोलते हैं कि हाँ फलाने भैया इधर आइए, दस दिन से आप कहाँ थे, तो उन्होंने फलाने भैया को जो बुलाया वो कॉल आउट किया, उनका नाम पुकारते हैं, चिल्लाते हैं, तब वो बाहर आता है, तो that is to call out, ठीक। टू शाउट, इंग्लिश अगर आप इंग्लिश में लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं टू शाउट, ठीक है। चलिए बेटा बता दो दिया, कैरी ऑन का मतलब होता है कोई चीज, आ, कोई चीज जो पहले से चल रही हो उसको आगे कंटिन्यू करना, दैट इज कैरी ऑन, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए वही एग्जांपल दे सकते हैं, भाई आप कहीं पर भी गए, कोई कोई भी व्यक्ति कोई काम में व्यस्त है, अचानक से वो आप देख करके रुक गया, तो आप उसको क्या बोलोगे, ओके ठीक है, you carry on with your work. You carry on with your work मतलब कि आप अपने काम को जारी रखो। तो पहले से वो काम कर रहा था और वो बीच में रुक गया और उसी के आगे कंटिन्यू करना, that is to carry on, ठीक है। चलिए अब ये एक्सप्लेनेशन दे दिया, अब आते हैं प्रीवियस स्लाइड पे। अब इस सवाल का उत्तर सही रूप में सभी लोगों को देना पड़ेगा, ये आपकी मजबूरी है, मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। मीनिंग देखो, समझो, समझाओ, बताओ कि क्या हो रहा है। मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि आप इसका आंसर देंगे क्योंकि मैंने आपको सारे के सारे फ्रेजल वर्ब्स बताया है अभी इसके पहले, अभी जिसके जस्ट बाद मैंने एक्सप्लेन किया, आप देख लीजिए, आ, लिखा है आपने तो अपनी मीनिंग समझ लीजिए, मीनिंग के हिसाब से आंसर दीजिए, जल्दी बताइए। I am waiting, I am waiting. पुराना आंसर जिन्होंने भी दिया था वो वो भी दे सकते हैं। चलिए पहला आंसर है डेविड जॉर्ज का ए। ओके देखो बाकी लोग यही एक सिर्फ एक आंसर आया ए। ओके सिद्धि का वन। बेटा देखिए ध्यान से देखिए सब लोग क्या कह रहा है, कह रहा है ऑपोजिशन पार्टी ने, ठीक, क्या ऑपोजिशन पार्टी ने कोई चीज शुरू की? अगर कोई चीज शुरू करते वो तो यहां पर लिखा है मिनिस्टर्स रेजिग्नेशन। रेजिग्नेशन का मतलब होता है त्यागपत्र। किसका त्यागपत्र? मिनिस्टर का त्यागपत्र। तो ऑपोजिशन पार्टी ने मिनिस्टर का त्यागपत्र शुरू किया या बुलाया? नहीं, नॉट पॉसिबल, मीनिंगलेस है, वर्थलेस है। आप खुद सोचो इसमें क्या डिफरेंस आ रहा है, आप खुद से इसका आकलन करिए। देखिए और भी क्या आंसर आया है अभी भी, फोर और फोर और बी, वन टू और फोर, ठीक है।
चलिए मैं आपको एक, मैं आपको हिंट देता हूं, आप खुद से सोचो, मैं आपको हिंट देता हूं। जब तक मैं संतुष्ट नहीं हूंगा कि हर एक बच्चे को समझ में आ गया, तब तक मैं नहीं आगे बढ़ूंगा। मैंने एक वर्ड भर दिया यहां पे, अब जरा अपना फ्रेजल वर्ब उठाओ, लिस्ट उठाओ जो अभी हमने समझाई है, और देख के मुझे बताओ कि उसमें से कौन सा सही फिट बैठेगा। जल्दी बताओ तो मान जाए। द ऑपोजिशन पार्टी, और मैंने यहां पर एक सही वर्ड भर दिया है, डिमांडेड। डिमांड का मतलब क्या होता है? मांगा, हक से मांगा कि भैया नहीं हमको वापस चाहिए, हमको चाहिए, डिमांड करना। अब डिमांड की मीनिंग तो नहीं बताऊंगा, ठीक। अगर डिमांडेड यहां लिख दिया तो बताइए डिमांडेड से कौन सा फ्रेजल वर्ब बन के आएगा, बताओ जल्दी से। <coughs> एक्सक्यूज मी, डिमांडेड से कौन सा फ्रेजल वर्ब बन के आएगा? मुझे कोई टाइम की जल्दी नहीं है, मैं नहीं, मुझे आगे बढ़ाना है क्लास, भाई जब तक नहीं समझ में आएगा तब तक आगे जाने का कोई फायदा ही नहीं है, ठीक। बताइए डिमांडेड का मतलब अभी मैंने क्या लिखवाया, अभी मैंने लिखवाया, आप जाकर के देखो, अपनी कॉपीज पलटो, अगर आपने नोट्स बनाए हैं तो आपको पता होगा मैंने लिखवाया, जाके देखो जरा क्वेश्चन। डिमांडेड क्या है, कौन सा फ्रेजल वर्ब होगा डिमांड का? फोर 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 आंसर तो आ रहे हैं फोर। डिमांड का मतलब बताया था मैंने C A L L for, ठीक। कॉल फॉर का मतलब क्या बताया? डिमांड करना, ठीक, सही बताया ना भाई। देखो अपने नोट्स, इसीलिए नोट्स इंपॉर्टेंट होते हैं, आप उसको देखिए, समझिए, पढ़िए, न्यूज़पेपर रीडिंग करिए, ये वर्ड्स देखिए कहाँ आ रहे हैं। तो कॉल फॉर का मतलब होता है डिमांड करना। तो अगर आप चाहो तो डिमांड भी लिख सकते हो सेकंड फॉर्म, या फिर इसका सेकंड फॉर्म लिख सकते हो C A L L E D called, उसके बाद फॉर, ठीक, ये भी आप लिख सकते हो, दोनों लिख सकते हो, ठीक है, ये आपकी चॉइस है भाई। तो अगर डिमांडेड यहां भरना होगा तो कॉल्ड फॉर लगाएंगे, कहां कहां है, ये गलत, ये गलत और ये हो सकता, दो ऑप्शन कट गए। अब या तो ये कॉल्ड फॉर होगा या तो ये कॉल्ड फॉर होगा। अब कॉल्ड फॉर में आप देखेंगे ब्रोक इन और यहां लिखा है क्या, ब्रोक आउट, ठीक। अभी मैंने क्या सिखाया बेटा, ब्रेक इन का मतलब होता है किसी जगह पे जबरदस्ती प्रवेश कर जाना, दैट इज ब्रेक इन, ठीक। और, अ, ब्रेक आउट का मतलब क्या बताए, कोई चीज जो दबी हुई है, छुपी हुई है, पहले से बंद है, शांत है, लेकिन अचानक से फट जाए, ब्रेकआउट होता है। स्कैंडल का मतलब क्या होता है? कांड। अगर मान लो नेता ने कोई चोरी की है तो चाहता है कि छुपा रहे, और वो चीज़ जब तक छुपी हुई तब तक तो ठीक है, अचानक से बाहर आ गई तो उस प्रक्रिया को, उस बाहर आने की प्रक्रिया को इंग्लिश में कहेंगे ब्रेकआउट। ठीक, और चूंकि सेंटेंस पास्ट में चल रहा है तो यहां पर after the after the scandal B R O K E O U T. तो यहां पर जितने भी लोगों ने बेटा फोर्थ आंसर दिया था वो लोग सभी लोग बिल्कुल सही हैं, बिल्कुल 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 बिल्कुल। चलिए यहां तक सबको क्लियर है, जल्दी बताइए तो फिर मैं आगे बढ़ूं। अभी बहुत सारे सवाल करने बेटा, फ्रेजल वर्ब बहुत बड़ा टॉपिक है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि मैं धीमे धीमे ही चलूं, कोई दिक्कत नहीं मुझे, धीमे चलो। फ्रेजल वर्ब्स मैं ही आठ दस क्लास में ले लूंगा, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक, आप आराम से पढ़िए, आराम से समझिए। फ्रेजल वर्ब जितना डीप में आप पढ़ेंगे, जितना ज़्यादा पढ़ेंगे, लेकिन वो सब एग्जाम ओरिएंटेड होगा, तो सभी लोग बस बने रहिए। ठीक, यहाँ तक सबको क्लियर है तो मैं आगे क्वेश्चन पे चलता हूँ। फोर्थ आंसर होगा ये वाला। ठीक है, जिन्होंने फोर्थ आंसर दिया वो बिल्कुल सही है। I am proud of you all boys. देखिए अभी मैंने कॉल पे मैंने क्वेश्चंस बताया है, अब आप देखिए कि क्या होगा। इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए सब लोग जल्दी से। हर बार सेंटेंस जो होगा बेटा, क्वेश्चन होगा ना, वो एज पर सिचुएशन ही एक्ट करेगा। तो आपको फ्रेजल वर्ब्स क्लियर होंगे तो आपको पता चलेगा। अब अपने नोट्स देख करके आप आंसर करिएगा, आपके नोट्स में लिखा हुआ है। जो बच्चे लेट से जुड़ रहे हैं वो लोग क्लास को रिपीट मोड पे देखिएगा, मतलब रिकॉर्डेड फॉर्म में देखिएगा। मैंने बहुत डीप में एक्सप्लेन किया है हर एक की मीनिंग कैसे क्या है, जब आप वो देख लेंगे तब शायद आप ये क्वेश्चंस कर पाएँ, और अगर आपको आता है तो बहुत अच्छी बात है, यू ऑल आर वेलकम. चलिए विवेक का पहला आंसर आया है फोर्थ, नो चेंज। चलिए बाकी लोग भी तो आंसर करिए। Vivek very good answer dear. अब सही है कि गलत है लेकिन आंसर कर रहा हूं फटाफट। चलिए और भी लोग बताएं, कोई है जो विवेक को बीट कर सकता है स्पीड में? I want everyone's participation. Participation is necessary. आप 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 किसी भी फील्ड में जाओगे ना, अगर आप पार्टिसिपेट नहीं करते हो तो फिर आपका जीतना ना जीतना कोई मायने मायने नहीं रखता है। आप पार्टिसिपेट ही नहीं करोगे तो आप एवरेज रह जाओगे। तो पहले उसका हिस्सा बनिए, पार्टिसिपेट करिए। अगर आप यहाँ आए हो तो अगर आप एक क्लास में हो, साइलेंट बैठे हो, तो इससे बेहतर आप पार्टिसिपेट करिए, गलत सही कुछ भी आंसर करते रहिए। चलिए साक्षी का पहला भी आंसर आया फोर्थ।
Oh sorry Vaibhav, I am really sorry, <laughs> देखा नहीं बेटा, सॉरी। वैभव, वैभव वेरी गुड, ठीक है। चलिए, आ, बाकी लोग का भी आंसर आ रहा है fourth, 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 fifth. David George कह रहे हैं फिफ्थ, खुशबू का आया है फोर्थ, डेविड जॉर्ज का है फिफ्थ। ठीक है बेटा, अभी मैंने क्या सिखाया, कॉल इन की मीनिंग पहले याद करो, याद करो पहले call in, to call someone to help, ये इसकी मीनिंग है। किसी की सहायता लेने के लिए किसी को बुलाना, that is to call in. ठीक, अब, अब जैसे आप कई बार सुनते होंगे कि यार विराट कोहली को कॉल इन किया गया है, अ, अगले मैच के लिए, तो क्यों? विराट कोहली की सर्विसेज लेने के लिए, उनकी सहायता लेने के लिए, मतलब उनकी सेवाएँ लेने के लिए। तो किसी की सर्विसेज या किसी की सेवाएँ लेने के लिए आप अगर किसी को बुलाते हो, that is to call in. ठीक, अब इस सेंटेंस में पढ़ते हैं, देखिए क्या लिखा हुआ है। तो कह रहा है had to, have to, has to, had to क्या बताता है? मजबूरी को दर्शाता है, मजबूरी, ठीक, मजबूरन करना ही पड़ा। क्या करना पड़ा? प्लम्बर को बुलाना पड़ा। यहां पर बुलाने की बात कर रहा है बेटा, ठीक, बुलाने को तो आप कॉल आउट भी कह सकते हो, लेकिन ऐसा थोड़ी कि तुम रास्ते में खड़े हो प्लम्बर हाजिर हो, प्लम्बर आओ, प्लम्बर आओ, ऐसा थोड़ी कर रहे हो भाई। कॉल आउट का मतलब क्या होता है? पुकारना। तो आपने रास्ते में खड़े होकर पुकारा नहीं कि प्लम्बर कहाँ हो, प्लम्बर कहाँ हो, प्लम्बर आओ, प्लम्बर आओ। इस सेंटेंस का जो सेंस, जो भाव बन रहा है वो ये बन रहा है कि भैया तुम्हारे घर में प्लम्बर की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि जो सिंक था, सिंक जानते हो आप लोग क्या होता है, जिसमें बर्तन धुलते हैं उसको सिंक कहते हैं। सिंक वॉज लीकिंग, भैया सिंक क्या कर रहा था? लीक कर रहा था, और मेरे पास कोई, मेरे, मुझे कोई आइडिया ही नहीं था कि उसको कैसे ठीक किया जाए। अगर तुम्हारे घर में सिंक बहने लगे और आपको ये ना पता हो कि उसे कैसे ठीक करना है, तो आप क्या करोगे? किसी को सहायता के लिए बुलाओगे ना। तो भैया अगर किसी को सहायता के लिए बुलाओगे तो वो इंग्लिश में क्या कहलाएगा? Call in. Is everybody fine with this explanation? सबको समझ में आया क्या बोल रहा हूं मैं? तो अगर मान लो कॉल इन लिखा है तो ये बिल्कुल सही है। एग्जाम में ऐसे भी आएंगे कि आपको चेंज नहीं होगा, ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। वैभव, साक्षी, वैभव, साक्षी, गरिमा, खुशबू, शिवांगी, सभी लोग का आंसर बिल्कुल सही है। वैभव, इस बार सही नाम लिया मैंने। साक्षी, वैभव, सिद्धि, गरिमा और शिवांगी, सभी लोग का आंसर बिल्कुल सही है। अभी जो एक्सप्लेनेशन देखो, इसीलिए नोट्स लिखना बहुत जरूरी है। आप नोट्स लिखोगे तो मैच करा पाओगे। ठीक, यहाँ तक सबको क्लियर है? जल्दी बताओ, आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन अभी और करने हैं, मैं ज़्यादा बर्डन नहीं करना चाहता हूँ। देखिए टोटल चार या पांच फ्रेजल वर्ब्स मैंने कॉल पे कराए हैं और चार या पांच, अ, ब्रेक पे कराए हैं। टोटल दस फ्रेजल वर्ब्स आज हमने चर्चा की है, उनके ऊपर कुछ क्वेश्चंस हैं, आइए देख लेते हैं। उसके बाद फिर क्लास में ज़्यादा बर्डनसम नहीं करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
देखो अभी मीनिंग लिखवाई है, अभी मीनिंग लिखवाई है, देख के जरा ध्यान से बताओ तो। चलिए क्लियर है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन का आंसर दीजिए। इसमें मैं कोई सहायता नहीं करने वाला हूं, मैं कसम बता रहा हूं, कसम से एक भी रत्ती शब्द में बताऊंगा, मैं सीधे आंसर बताऊंगा, जिसका आंसर सही होगा वो देख। तो पहला आंसर आया है साक्षी वन, दूसरा आंसर आया है वैभव ए, मतलब वन ए, ठीक है। बाकी लोग okay, called off, okay Shivangi बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। देखिए लेवल मैं बढ़ाऊंगा बेटा, अगर मुझे लगेगा कि अब आप लोग एक लेवल सीख चुके हो तो फिर मैं लेवल बढ़ाऊंगा, तो लेकिन वो लेवल जो बढ़ेगा उसमें आपको भागना नहीं है, ठीक है। रिशु कह रहे हैं टू, चलिए आइए देखते हैं। रिशु जी आप थोड़ा सा लेट जुड़े इसलिए आपको आइडिया नहीं होगा कि हम लोग क्या पढ़ चुके हैं। डेविड जॉर्ज वन, चलिए 99% लोग सही हैं। खाली बेटा रिशु थोड़ा सा गलत दिशा में चले गए हैं। देखो बेटा कॉन्सर्ट क्या होता है, जब कोई भी लाइव परफॉर्मेंस आप देखने जाते हो उसको इंग्लिश में कॉन्सर्ट कहते हैं, ठीक। उसको मजबूरन क्या करना पड़ा, कुछ करना पड़ा, मुझे नहीं पता क्या करना पड़ा, आगे पढ़ते हैं। क्योंकि, क्योंकि अब मजबूरन क्यों करना पड़ा, यहाँ देखो हैड टू लिखा हुआ है, हैड टू बी, ठीक। तो मतलब कोई भी काम अगर आप अपनी मर्जी से नहीं बल्कि आउट ऑफ चॉइस नहीं बल्कि आउट ऑफ फोर्स करते हो, उसको इंग्लिश में have to, has to, had to से दर्शाते हैं, ठीक। तो the concert had to be, और यहाँ पे जो वर्ड भरा जाएगा कह रहा है कॉन्सर्ट को करना पड़ा, कुछ करना पड़ा, क्या करना पड़ा, क्यों करना पड़ा देखते हैं। क्योंकि जो सिंगर था वो वेंट डाउन, ठीक। लगे हाथ ये भी फ्रेजल वर्ब आप लिख ही लो, देखिए गो डाउन, ठीक, ये एक फ्रेजल वर्ब है। गो डाउन का मतलब होता है बीमार होना, बीमारी से जूझना, ठीक, बीमारी से जूझना, इंग्लिश में लिख लीजिए गो डाउन। अरे भाई गो डाउन, डाउन मतलब नीचे, गो मतलब जाना। अगर मान लो तुम्हारे शरीर में अगर बुखार लग जाए तो क्या होता है, एकदम लस्त पस्त हो जाता है, एकदम शरीर जो है एकदम डाउन हो जाती है, डल हो जाती है। तो गो डाउन ऐसा अंदाजा लगा लो ना। तो यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, कह रहा है कि, अ, क्योंकि जो सिंगर था, भाई कॉन्सर्ट में कौन आएगा, सिंगर आएगा, वो क्या हो गया, वेंट डाउन हो गया, ठीक।
किस चीज से? बैड केस ऑफ फ्लू, मतलब कि बहुत बुरा मामला, फ्लू का बहुत खतरनाक वाला वर्जन उसको लगा जिससे कि वो गो डाउन हो गया। यहां तक सबको क्लियर है। अब बेटा इसमें क्या होगा, अगर मान लो सिंगर को बुखार लग गया और वो प्रॉब्लम में आ गया तो कॉन्सर्ट को क्या करना पड़ेगा, रोकना पड़ेगा ना। तो बेटा अभी मैंने क्या सिखाया, कॉल आउट का मतलब होता है पुकारना, कॉल फॉर का मतलब होता है डिमांड करना, कॉल ऑन का मतलब होता है शुरू करना। सब बता चुका हूं, जितने बच्चे लेट जुड़े हैं वो सभी लोग जाकर के वीडियो को रिकॉर्डेड फॉर्म में देखेंगे, हर एक वर्ड की मीनिंग लिखवाई है और एक्सप्लेन कराई है, जाकर के देखिएगा। तो ये क्या होता है, ऐसा कोई फ्रेजल वर्ब मैंने बताया ही नहीं, ये जबरदस्ती का ठूस दिया ऑप्शन। बचा कौन सा, कॉल ऑफ। हिंदी में कहें तो स्थगित करना, ठीक, हिंदी बोले तो स्थगित करना। यहां तक सबको क्लियर है? तो बिल्कुल सही आंसर आप लोगों का बेटा कॉल ऑफ। तो लिखा है the concert had to be C A L L off, sorry E D, called off, ठीक है। यहां तक सबको क्लियर है? ठीक है, बिल्कुल सही बेटा, वन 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 वन, बिल्कुल सही। वन वाले सारे लोग सही है। विनायक, विनायक को बिल्कुल सही है बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहां तक सबको क्लियर है? देखो जो दस, दस फ्रेजल वर्ब्स बताए आज मैंने, और दस में ही हम लोग आज खेलेंगे, ठीक। बहुत ज्यादा नया नहीं, बहुत ज्यादा डीप में नहीं। अगले क्लास से लेकिन मैं लेवल बढ़ाऊंगा फ्रेजल वर्ब्स का, ठीक, क्योंकि अब चीजें मुझे थोड़ा सा फास्ट भी तो लेके चलनी पड़ेंगी। आज तो मैं चलो मान लो मेरे पास इतना समय है कि मैं आराम से एक्सप्लेन कर रहा हूँ, आराम से पढ़ूँ, लेकिन इतना जानने के बाद आपको अपने तरफ से मेहनत करनी पड़ेगी। न्यूज़पेपर वगैरह पढ़िए, नए नए फ्रेजल वर्ब्स आपको उसमें हर रोज मिलेंगे। अगले क्लास में मैं न्यूज़पेपर रीडिंग कराऊंगा फ्रेजल वर्ब्स से रिलेटेड, और साथ साथ मैं क्वेश्चंस भी कराऊंगा फ्रेजल वर्ब्स पे, नए फ्रेजल वर्ब्स एक्सप्लेन भी करूंगा और क्वेश्चन भी कराऊंगा, लेकिन लेवल थोड़ा सा ऊपर उठाऊंगा। तो सभी लोग जो आज जुड़े हैं सभी लोग अगले क्लास में हाई लेवल के, थोड़ा सा हाई लेवल के लिए तैयार रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अपने क्लास, अपने बोर्ड पे। आ, यहाँ पे कुछ अलग आ गया, जरा देखो क्या होता है केयर फॉर का मतलब आज पता करेंगे। बताओ कौन सा ऑप्शन पिक, पिक करोगे? हो सकता है कि आज कई लोगों को अभी इस क्वेश्चन में एक्चुअल में रियलाइजेशन हो कि जो वो इसके पहले केयर फॉर का मीनिंग समझते थे वो, वो नहीं होता है जो यहाँ पर है। तो चलिए पहला आंसर देखते हैं। पहला वैभव कह रहे हैं लाइक, ओके फोर, फोर आंसर आया। पहला आंसर आया फोर, शिवांगी का फोर आया है, साक्षी का फोर है, Shivangi four, Sakshi four, Vaibhav like, Siddhi four, David George four, Rishu Kumar one. Okay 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 okay, चलिए देखो, यहां पर आपने बेटा आप इस बात में नहीं फंसे हो कि इसका राइट और रॉन्ग आंसर क्या होगा, आप एक नॉर्मल सी ट्रिकरी में फंसे हो। सब लोगों को इस बात का इल्म होना बहुत ज़रूरी है कि जो गलती आप कर सकते हो अपार्ट फ्रॉम आपके नॉलेज के, वो है बेसिक कॉमन सेंस की गलती। याद रखिएगा सब लोग, ये पॉइंट देख लीजिए। इंप्रूवमेंट, इंप्रूवमेंट के जितने भी सवाल होते हैं उसमें एग्जामिनर एक ट्रिक कभी ना कभी खेलता है और वही ट्रिक इस क्वेश्चन में खेली गई है। सेंटेंस में इंप्रूवमेंट आप तभी करेंगे अगर वो सेंटेंस गलत होगा। ये बात एकदम याद रखिए, कंठ बांध लीजिए। अगर कोई सेंटेंस आपके नज़र में गलत है तभी आप उसमें इंप्रूवमेंट करेंगे, और अगर गलत नहीं है तो इंप्रूवमेंट नहीं करेंगे, भले ऑप्शंस में उससे बेहतर ऑप्शंस मौजूद हों। क्वेश्चन कहता है कि अगर सेंटेंस गलत है तो लगाइए, नहीं गलत है तो मत लगाइए। ये तो नॉर्मल सा बेसिक सेंस है भाई। आप गलत को सही कर सकते हो, सही को सही नहीं कर सकते। इंप्रूवमेंट का ये बहुत बेसिक फंडा है। कई बार ऐसा होता है कि ऑप्शंस में जानबूझ करके क्वेश्चन से मिलता जुलता एक वर्ड देता है जिसमें कि आप लोग को लगता है नहीं इसको हटा के ये लगा दूं तो ये ज़्यादा सही हो जाएगा। ज़्यादा सही नाम की कोई चीज़ नहीं होगी, या तो वो गलत होगा या तो वो सही होगा। और अगर गलत है तो सही करना है, सही है तो कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक, हालांकि इसमें मेरी भी एक मिस्टेक है कि मैंने इसमें आपको कोई एक ऑप्शन नहीं दिया नो चेंज का, ये मेरी मिस्टेक है। ठीक, चलिए मैं आपको बता देता हूँ, it is completely my fault. यहाँ पर मैं नो चेंज दे देता हूँ। ठीक, देखिए बेटा सब लोग लिख लीजिए कॉल फॉर, इसका sim sorry I am really sorry, care for, इसका सिंपल मतलब होता है लाइक, बस इसका यही मतलब होता है। I care for all my students, इसका मतलब I like all my students, बस यही इसका मतलब होता है। ठीक, हाँ हाँ शिवांगी जी, हाँ हाँ समझ गया मैं, sorry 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 sorry, I am really sorry. सभी लोग को मेरी तरफ से वेरी सॉरी, थोड़ा सा क्वेश्चन लिखते समय ये ध्यान नहीं दिया मैंने। देखिए तो कह रहा है कि आ, मुझे ना ऐसे फिजी ड्रिंक्स नहीं चाहिए होता है, झाग वाले ड्रिंक्स और जो ख़राब करे शरीर को वैसे ड्रिंक्स मुझे नहीं चाहिए होता है, मुझे वो नहीं चाहिए। ठीक, और लेकिन मैं वाटर प्रेफर करता हूँ, I prefer water.
तो लिखा है, देखो बेटा, केयर फॉर का सिंपल मतलब मैंने क्या बताया, लाइक। और अगर कोई चीज आपको पसंद है तो आप लिख सकते हो केयर फॉर या फिर आप लिख सकते हो लाइक। और अगर वो ना पसंद है तो उसके पहले आपने डोंट लगाया ही हुआ है, डोंट के बाद केयर फॉर, ये सेम मीनिंग देगा किसके, लाइक। जानबूझ के ऑप्शन में लाइक का ऑप्शन दिया हुआ है कि आप लोग फंसो। हाँ, मेरी गलती कि मैंने यहाँ नो चेंज नहीं दिया था, एक्चुअल में यहाँ पर नो चेंज देना चाहिए था, तब आप और अच्छे से फंसते। उद्देश्य मेरा यही था, थोड़ी सी चूक हो गई उसमें। हाँ ठीक है, देखिए कमेंट्स। हाँ बेटा, मेरा उद्देश्य वही था, मैं, मैं, मैं वही करना चाह रहा था, लेकिन थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, गलती से मिस्टेक हो गया। खैर कोई बात नहीं। तो देखो, इसीलिए मैंने जानबूझ के लाइक दिया है, क्योंकि मैं जानता था कुछ बच्चे लाइक के साथ जाएंगे, तो लेकिन जो लोग लाइक के साथ गए वो भी गलत माने जाएंगे, जो भी बच्चे लाइक के साथ गए वो गलत माने जाएंगे। तो ये हो गया बेटा आपका केयर फॉर, बिल्कुल सही है, इसको लाइक से रिप्लेस करने की जरूरत नहीं है, लेकिन दोनों इक्विवेलेंट है। ठीक, चलिए लास्ट क्वेश्चन में चलते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन आपके बोर्ड पे आ रहा है, सॉरी ओके, चलिए यही लास्ट क्वेश्चन था बेटा। तो आज हमने जो सीखा, क्या हमने आज सीखा कि कैसे, ठीक है इतना भी हंसने की जरूरत नहीं है, गलती से गलती हो जाती है, कोई बात नहीं। आ, जल्दी जल्दी मैं क्वेश्चन बनाने में थोड़ा सा मैंने ध्यान नहीं दिया, तो it's fine, it's my mistake and I accept my mistake. आज हमने 10 फ्रेजल वर्ब्स देखे और 10 पे हमने क्वेश्चंस किए और फिर देखा कि कैसे वो क्वेश्चंस मैनिपुलेट किए जा सकते हैं एग्जामिनर से। तो अगले क्लास ट्यूसडे को होगी और अभी तक जो भी पढ़ा है 7 वर्ब्स के लेक्चर्स में सब लोग देखिएगा, पिछले 2 लेक्चर्स तो ज़रूर देखिए क्योंकि फ्रेजल वर्ब्स के ऊपर 2 लेक्चर्स मैं ले चुका हूँ। 10 ही की करवाया आज क्योंकि ज़्यादा बर्डन नहीं करना है मुझे, मैं नहीं चाहता कि एक ही दिन में सब भाग जाएं। आप आराम से पढ़िए, धीमे धीमे पढ़िए, कोर्स नहीं भगाना है मुझे बहुत तेज़ी से, धीमे ही पढ़ाऊंगा। अगले क्लास में और फ्रेजल वर्ब्स कराने की कोशिश करूंगा, हो सकता है 20 तक मैं फ्रेजल वर्ब्स कराने की कोशिश करूं, क्वेश्चंस और ज़्यादा लेके आऊं। तो सभी लोग टाइमली जुड़ा करिए, सभी लोग से यही आग्रह है हाथ जोड़ के, भैया प्लीज़ टाइमली जुड़ा करिए, लेट आते हो आप लोग। साढ़े ग्यारह क्लास की, साढ़े ग्यारह टाइम क्लास की टाइमिंग है, साढ़े ग्यारह पाँच चौ दो चार पाँच मिनट का अंतर रहता है, मैं क्लास आ ही जाता हूँ। अनएक्सपेक्टेड सिनारियोज में हो सकता है कि क्लास ना चले, अदरवाइज क्लास चलनी तय है। तो बेटा टाइमली आया करिए, उससे हमें भी फायदा होगा, आपको भी फायदा होगा, ठीक है। तो आज की क्लास के लिए हम लोग इतना ही। अगले क्लास में फिर से फ्रेजल वर्ब्स, लेकिन अगले क्लास में थोड़ा सा लेवल अप रहेगा, तो अपने आप को प्रिपेयर करिए। मैं कोशिश करूंगा कि न्यूज़पेपर की एक आर्टिकल मैं कराऊं अगले क्लास में और फ्रेजल वर्ब्स इसमें से निकाल करके दिखाऊं आपको कैसे फ्रेजल वर्ब्स निकलेगा, ठीक है। तो आज की क्लास के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद सभी लोग का जुड़ने के लिए। Thank you very much for joining me, bye bye, take care and जय हिंद।